हेलो एवरिवन आज हम करने जा रहे हैं क्लास 11 चेप्टर 1 विच इस सेट्स के मिस्लेनियस एग्जाम्पल्स वीडियो में हम बहुत सारी नई चीजें सीखेंगे बहुत सारी अच्छी चीजें सीखेंगे तो मेरी आप सबसे यही एक request है कि अगर आप ने हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो उसे सबस्क्राइब कीजिए विडियो को देखिए अगर आपको genuinely ये विडियो पसंद आता है तो उसे like कीजिए और अगर आपको ठीक लगता है तो उसे share जरूर कीजिए Having said that, अब हम चलते हैं अपने examples की तरफ, let's see ये देखिए, example number 28 आ गई है, कि इन्होंने question की statement कुछ इस तरह से बोली है कि दो words है, cataract और tract, इनको जब हम sets में लिखेंगे, उन्होंने बोला है, क्या ये sets, equal sets होंगे जैसा की हमें पता है, दो तीन चीज़ें हम अभी सीख लेते हैं, कि एक तो ये बात है, कि जो भी sets होते हैं, उन्हें capital letters के साथ denote किया जाता है दूसरी चीज़ ये है, कि हम sets में कभी भी letters को बार-बार नहीं लिखते हैं, और हमें इस बात का भी पता है, कि दो sets तभी equal होते हैं, जब उनके सारे elements, दोनों के, और number of elements भी equal होते हैं अब शुरू करते हैं, हम इसका solution लिखना और देखते हैं, कि हम क्या कर सकते हैं, देखिए, solution, let x be the set of letters of the word cataract and let b be the set of letters of the word tract, हम लिख लेते हैं, x को लिख लेंगे, c, a, t, a आचू का है तो दुबारा नहीं लिखेंगे, r, a आचू का है तो दुबारा नहीं लिखेंगे, C आ चुका है तो दुबारा नहीं लिखेंगे and T तो आ चुका है तो दुबारा नहीं लिखेंगे इसी तरह से सेट B लिख लेते हैं Tract T, R, A, C और T आ चुका है तो दुबारा नहीं लिखेंगे अब आप ये देखिए कि हमें ये देखना है कि क्या ये दोनो sets equal हैं भी हैं या नहीं है So let's see ये रेखिए T आ चुका है इसमें है R आ चुका है इसमें है A आ चुका है इसमें है C आ चुका है इसमें है तो चारो के चारो letters जो हैं वो दोनो sets में हैं अब हम ये लिख सकते हैं कि सिंस फिर्य ऐलिम्न अफ सत X is in set B and every element of SET B is in set x therefore x is equal to b hence proved और यही तो हमें प्रूव करना था I hope you must have enjoyed the answer thank you so much for watching the video have a nice day bye bye